हाय ट्रेडर्स, आप सभी का स्वागत है The Momentum Trader में। ट्रेडर्स, आज की इस वीडियो में हम एक इंट्राडे स्ट्रैटेजी के ऊपर बात करेंगे जो यूट्यूब में काफ़ी पॉपुलर है और बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब में अवेलेबल है, जो है 330 Banknifty इंट्राडे स्ट्रैटेजी, और या फिर कह सकते हैं आप 330 का इंट्राडे Formula Banknifty का। लेकिन इसमें क्या है, इसमें जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन सभी चैनल में बताए जाते हैं उसी को हम यहाँ पे भी जानेंगे, लेकिन थोड़े से मॉडिफिकेशन ज़रूर हम यहाँ पे बताएंगे जिससे कि आपके जो स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस हो वो थोड़ा सा रिड्यूस हो सके। ठीक है, तो इसके ऊपर हमारा चर्चा रहेगा Banknifty के ऊपर। पहला तो Banknifty का स्ट्रैटेजी रहेगा, दूसरा है कि ये इंट्राडे स्ट्रैटेजी है। तो अगर आप Banknifty में पोजिशनल ट्रेड करते हैं, चाहे वो ऑप्शन में हो चाहे वो फ्यूचर है, फ्यूचर में हो, तो ये वीडियो ऑब्वियसली आपके लिए नहीं है, तो आप वीडियो को यहीं पे छोड़ सकते हैं। लेकिन आप इंट्राडे में अगर ट्रेड करते हैं, Banknifty options पे ट्रेड करते हैं इंट्राडे में, और खास करके बाइंग ट्रेड्स लेते हैं इंट्राडे में ऑप्शंस के ऊपर Banknifty के, तो फिर ये तीन, तीन तीस का जो फार्मूला है ये आप ही के लिए है। तो आप इस वीडियो पे एंड तक ज़रूर बने रहिए जिससे कि आपको पूरा वीडियो समझ में आए। तो पहले हम क्या करते हैं, तो पहले इसके जो बेसिक अंडरस्टैंडिंग्स है इसके ऊपर बात करते हैं। तो बेसिक क्या अंडरस्टैंडिंग है, बेसिक अंडरस्टैंडिंग ये है कि आपको पहला तो Banknifty में ये ट्रेड लेना पड़ता है, ये है पहला रूल। सो Banknifty यहाँ पे देखिए आप सिलेक्ट, हम दे, आप देख सकते हैं ये जो Banknifty ये जो चार्ट है ये Banknifty का ही चार्ट हमने सिलेक्ट करके रखा हुआ है। तो ये है पहला लॉजिक कि यहाँ पे Banknifty के ही ऊपर काम होता है। दूसरा जो लॉजिक है कि हम लोग जो भी ट्रेड लेंगे वो पहला तो दो टाइम फ्रेम में ये ट्रेड लिया जा सकता है। एक है 9:45 से लेके 9:45 के बाद से आप कभी भी इसको ले सकते हैं इलेवन, इलेवन पी एम तक। ठीक है, तो 9:45 के बाद से आप ले सकते हैं, या फिर आप ये जो ट्रेड है 1:30 के बाद ले सकते हैं। क्यों 1:30 के बाद, ये हम ट्रेडिंग, अ, अ, मतलब स्ट्रैटेजी में आगे ज़रूर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो दो पोजीशन में यहाँ पे ट्रेड बन सकता है, एक 9:45 के बाद और एक, अ, 1:30 के बाद। ठीक है, और ये बन कब तक सकता है, एक तो है 11 बजे तक आप ये, ये ट्रेड बना सकते हैं 11 बजे तक, और दूसरा है कि 1:30 के बाद कम से कम 3 बजे, 3:15, 3:20 तक, जहाँ पे भी आपका ब्रोकर का, अ, एंडिंग टाइम होता है इंट्राडे का, उस वक्त तक आप इसको बना सकते हैं। ठीक है, तो आपको ट्रेड कहाँ पे नहीं लेना पड़ता है, नहीं लेना पड़ता है 11 बजे से लेकर 1:30 के बीच में आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है, तो ये ध्यान में रखिए। अब यहाँ पे क्या रूल्स है, रूल्स जो है, जो रूल्स आपको यूट्यूब में कई चैनलों में मिल जाएंगे वही रूल यहाँ पे भी एप्लीकेबल रहेंगे। जो नॉर्मल रूल्स रहेंगे वो यहाँ पे भी एप्लीकेबल्स रहेंगे। जो रूल्स है क्या कि आपको, अ, पहले 9:15 से लेके 9:45 का जो फर्स्ट 30 मिनट का कैंडल है इसको मार्क करना है। जैसे कि हम यहाँ पे देखिए 15 मिनट का चार्ट लिया हुआ है, तो हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। जैसे कि, अ, ये है हम लोगों का फर्स्ट 9:15 का कैंडल, और ये है 9:30 का कैंडल। तो ये दो फिफ्टीन मिनट का कैंडल से हमको 30 मिनट का रेंज मिल जाएगा। तो 9:15 से 9:45 का रेंज हम मार्क कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, टाइम फ्रेम को स्विच करके यहाँ पे हम 3 मिनट टाइम फ्रेम में चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो ये है जो लास्ट ट्रेडिंग डेट था हम लोगों का नाइन्थ ऑफ जून। इसी दिन में ये देखिए यहाँ पे मार्क किया हुआ है 9:15 से लेके 9:45 का जो रेंज है यहाँ पे मार्क्ड है। वहाँ पे 3 मिनट पे आने के बाद क्या देखना है आपको कि या तो इस साइड पे ये हाई ब्रेकआउट होगा या फिर यहाँ पे नीचे के साइड पे ये लो ब्रेकडाउन होगा, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पे हाई ब्रेकआउट होता है तो आपको बाय कर लेना है 3 मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हाई ब्रेकआउट होता है। जैसे कि ये देखिए ये है एक रेंज बन चुका है आपका 30 मिनट का 9:15 से 9:45 के बीच में। अब अगर ऊपर के साइड यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो आपको यहाँ पे बाइंग साइड पे ट्रेड लेना है, मतलब सी बाय करना है। और अगर नीचे की साइड इस तरीके से ब्रेक हो जाता है तो आपको नीचे की साइड बाय करना है, मतलब आपको पी का ट्रेड लेना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कुछ चीज़ें जो कई जगहों में कहा जाता है कि यहाँ पे कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि कैंडल थोड़े अच्छे टाइप के कैंडल होने चाहिए। जैसे समझ लीजिए यहाँ पे ये जो कैंडल बना है, ये देखिए ब्रेकआउट कहाँ पे हुआ, ये रेंज बनने के बाद ब्रेकआउट हम लोग का इस कैंडल में हुआ फाइनली, ये जो ग्रीन कैंडल है, ठीक है। तो ये ग्रीन कैंडल के जो आप स्ट्रक्चर अगर देखेंगे 3 मिनट के तो काफ़ी अच्छे कैंडल है। तो इस तरीके के कैंडल आपको चाहिए होंगे अगर आपको बाय करने हैं। लेकिन अगर आपका कैंडल किसी कारण से मानिए ये जो कैंडल बना हुआ है, ये जो कैंडल बना है, इस तरीके का कैंडल अगर बनता है तो ये आपके लिए बाय के लिए फेवरेबल कैंडल नहीं है, क्योंकि आपको ऊपर के साइड से रिजेक्शंस दिख रहे हैं। तो ये है मोटा मोटा जनरल रूल बाइंग के लिए। सेलिंग के लिए भी सेम तरीके का होगा कि नीचे के साइड अगर कैंडल बनते हैं तो थोड़े हेल्दी कैंडल्स बनने चाहिए और वो जो कैंडल्स है वो इस तरीके के नहीं होने चाहिए जो कि नीचे की तरफ से रिजेक्शन दिखा रहे हैं। तो आपको बाय कहाँ पे करना है, आपको ये हाई के ऊपर बाय करना है। स्टॉप लॉस कहाँ पे है, ये जो कैंडल है इस कैंडल के लो के नीचे आपको स्टॉप लॉस देना है और यहाँ पे देखिए आपका स्टॉप लॉस क्लियरली हिट हो जाता है, ठीक है। सेम ट्रेड आप ये अगर बाइंग साइड पे एक ट्रेड आपका बन चुका है तो बाइंग साइड के आपको दूसरे ट्रेड्स नहीं लेने हैं। अगर यहाँ पे स्टॉप लॉस भी होता है तो अगर लेना है तो कम से कम मेरे हिसाब से ये हाई को टूटने का वेट कीजिएगा, उसी के बाद लीजिएगा, नहीं तो मत लीजिएगा। मतलब जैसे कि यहाँ पे फिर से आया तो आप यहाँ पे कहीं पे ट्रेड लेंगे तो देखिए यहाँ पे जितने बार भी आप इस लाइन को टच करने पे ट्रेड लेंगे आपको अल्टीमेटली स्टॉप लॉस मिला। यहाँ पे लाइन टच किया, आप ट्रेड लिए तो अल्टीमेटली आपको घुमा के यहाँ पे स्टॉप लॉस मिल गया। तो इसी वजह से अगर एक बार आपका स्टॉप लॉस हिट होता है तो इस ट्रेड को यहाँ पे अवॉइड कीजिएगा 3-30 का फॉर्मूला पे, ठीक है। दूसरा है आपको सेल करना था, आप यहाँ पे बाई का ट्रेड ले सकते हैं या फिर सेल का। तो सेल कहाँ पे लेना है, इस लाइन के नीचे लेना है जो कि यहाँ पे गया ही नहीं, तो हम यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं ले सकते थे सेल साइड के। ये हुआ 9:15 से 9:45 के बीच के टाइम पे। अब दूसरा टाइम फ्रेम कब देखना है, जो 1 बजे से एक।
डेढ़ बजे तक का जो टाइम फ्रेम है उस पर हम लोगों को देखना है। तो उस पर देखना है तो फिर से हम लोगों को चार्ट को स्विच करना होगा। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में हम चार्ट को स्विच करेंगे और यहाँ पे हम मार्क करेंगे वन पीएम से लेके जो टाइम फ्रेम है, मतलब हम लोगों का ये वाला टाइम फ्रेम, ठीक है। हम इस कैंडल को मार्क करेंगे और इसको मार्क कर देंगे। ये हम लोगों का वन पीएम का कैंडल। अगर आप थोड़ा सा जूम करके भी देखेंगे तो देखिए ये जो कैंडल है ये एक बजे का कैंडल है, मतलब एक से एक पंद्रह, और ये है एक पंद्रह से एक तीस, मतलब ये दो मिला के तीस मिनट का कैंडल बन चुका है। अब फिर से हम पंद्रह मिनट से तीन मिनट में शिफ्ट कर जाएंगे और देखेंगे कि यहाँ पे कहाँ पे ब्रेकडाउन हम लोग को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको इस कैंडल में ब्रेकडाउन मिल रहा है। ये जो कैंडल है ये कैंडल आपको ब्रेकडाउन का कैंडल दिखा रहा है, ठीक है। तो आपको अगर ट्रेड लेना है तो इस कैंडल के नीचे ट्रेड लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका एंट्री बन जाएगा, यहीं पे कहीं पे आपका स्टॉप लॉस रहेगा और आपको देखिए ऑलमोस्ट शायद वन is to one का प्रॉफिट यहाँ पे मिला होगा। फिर से आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया। और मैंने क्या कहा, अगर आपको फिर से ट्रेड लेना है तो कम से कम ये लो को टूटने दीजिएगा, जो यहाँ पे टूटा ही नहीं तो आपको फिर से कोई ट्रेड नहीं मिला। अगर आपका risk to reward ratio one is to two है कम से कम, तो आपको यहाँ पे दोनों केसेस में ही लॉस दिखने को मिला है, ठीक है, क्योंकि ये भी ऑलमोस्ट वन is to one ही गया होगा, उससे ज़्यादा नहीं। और उसके बाद यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट कर गया और पहला ट्रेड तो वैसे ही लॉस था। तो ये है मोटा मोटा ये जो पूरा स्ट्रैटेजी है, ये मोटा मोटा यही स्ट्रैटेजी है। और देखिए एक बजे से एक वन थर्टी से वन, एक बजे से एक तीस के बीच में ऊपर के साइड कोई ब्रेकआउट हमें नहीं मिला, तो इसीलिए हम यहाँ पे ट्रेड नहीं ले पाए, ठीक है। तो जो पहला हाफ था इस दिन का, ये जो ट्रेडिंग डे है इसका जो पहला हाफ था, इस दिन में हम लोगों को पहला हाफ में सेलिंग साइड का कोई ट्रेड नहीं मिला और जो दूसरा हाफ था उस पर बाइंग साइड का कोई ट्रेड हमें नहीं मिल पाया। तो ये था मोटा मोटा स्ट्रैटेजी। अब ये स्ट्रैटेजी में क्या है, स्टॉप लॉस थोड़े ज़्यादा हिट हो सकते हैं, तो स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस थोड़ा ज़्यादा बन जाता है। और मैंने आपको पहले भी बहुत सारे वीडियो में ये कहा है कि स्ट्रैटेजी डिपेंड करता है आपके मनी मैनेजमेंट और या फिर आपके जो प्रॉफिट्स होते हैं वो डिपेंड करते हैं। आपको अगर लॉन्ग टर्म में प्रॉफिटेबल बनना है तो आपके मनी मैनेजमेंट साइकोलॉजी के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो इसीलिए हम इसके ऊपर थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस अप्लाई करेंगे जिससे कि आप एक अच्छा money management risk management apply कर पाए, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम यहाँ पे एक इंडिकेटर को ऐड कर देंगे। क्या इंडिकेटर ऐड करेंगे हम लोग, यहाँ पे इंडिकेटर्स में जाके हम लोग येस्टरडे हाई लो करके कोई भी इंडिकेटर आप ले सकते हैं, येस्टरडे हाई लो, ठीक है। आप जैसे ही लिखेंगे तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा इंडिकेटर आ जाएगा, आप उसमें से कोई भी यूज़ कर सकते, कोई भी। तो मैं यहाँ पे ये देखिए ये स्टडी हाई लो आ रहा है ये इंडिकेटर। मैं यहाँ पे कोई पर्टिकुलर इंडिकेटर मेंशन नहीं करूँगा, आप कोई भी इंडिकेटर लगा सकते हैं, ये लगा सकते हैं, ये सब लगा सकते हैं, कोई भी आपको जो अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं। मेरे को हाई और लो येस्टरडे का चाहिए जो ऑटोमेटिकली प्लॉट होके आ जाए, तो हम ये वाला लगा लेंगे हाई लो येस्टरडे, ओके। और उसके बाद थोड़े से चेंजेस इस पर कर लेंगे। यहाँ पे आएंगे, सेटिंग्स पे जाएंगे। सेटिंग्स पे जाने के बाद देखिए हमें बैकग्राउंड नहीं, सॉरी, हमें बैकग्राउंड में कोई कलर नहीं चाहिए तो इसको हम ऑफ कर देंगे और मिड मिड प्राइस भी हम ऑफ कर देंगे, बाकी सब जैसा है वैसे रहने देंगे। अब स्टाइल में जाके हम चाहे तो प्लॉट को थोड़ा सा मोटा कर सकते हैं कि जिससे कि हमको विजिबल हो जाए, ठीक है। ये रेड पे है और एक वाला वो जो है वो ग्रीन पे है, जो ब्रेक अप साइड का है वो ग्रीन, डाउन साइड का रेड हो गया। तो देखिए इससे हमको क्या मिल रहा है कि ये जो दिन था, ये जो दिन था, इस दिन का जो पिछला वाला दिन है, येस्टरडे का जो हाई और लो है वो कहाँ पे है, यहाँ पे इसका हाई है, यहाँ पे और इसका लो है। और ये जो Banknifty है ये पूरा दिन इसी हाई लो के बीच में ट्रेड कर रहा था। तो इस पे हम मनी मैनेजमेंट कैसे अप्लाई कर सकते हैं ये हम यहाँ पे जानेंगे। तो देखिए स्ट्रैटेजी जो है वैसा ही रहेगा, बस अगर आपको अब इस पे क्या है, आपको मिनिमम दो लॉट पे ट्रेड करना पड़ेगा अगर ये स्ट्रैटेजी को मॉडिफाइड वर्जन में अप्लाई करना है, क्योंकि एक लॉट पे ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो अगर दो लॉट पे अगर आप ट्रेड करते हैं तो क्या है, अगर पहला लॉट अगर आपको यहाँ पे इस तरीके से इसी रेंज के अंदर कोई ट्रेड मिल रहा है तो यहाँ पे आप सिंगल लॉट ट्रेड करेंगे। मतलब जो आपका क्वांटिटी रहने वाला है, समझिए किसी का हज़ार क्वांटिटी रहने वाला है, तो वो क्या करेगा यहाँ पे हज़ार के जगह, क्योंकि ये रेंज के अंदर ट्रेड करा है तो वो वो यहाँ पे 500 क्वांटिटी ट्रेड करेगा, ठीक है, आधा क्वांटिटी ट्रेड कर सकता है। बाकी 500 क्वांटिटी कब ले सकते हैं, जब इस रेंज के बाहर निकलेगा ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ, जब बाहर निकलेगा इस वक्त ले सकता है। या फिर समझिए कोई ऐसा दिन मिला आपको जो कि पहले ट्रेड ही आपको इस रेंज के बाहर दे रहा है, तब आप चाहे तो हज़ार क्वांटिटी पे ट्रेड ले सकते हैं, ठीक है। तो इस दिन में तो ऐसा कोई ट्रेड हमें मिला ही नहीं, तो हम इस पर कोई एग्जाम्पल नहीं ले सकते। पिछला दिन का देखेंगे तो देखिए ये है पिछला दिन का एट्थ ऑफ जून का डेट। अब एट्थ ऑफ जून पे देखिए हम इसको पंद्रह मिनट में पहले स्विच कर लेते हैं और एट्थ ऑफ जून का जो फास्ट फिफ्टीन मिनट का हाई और लो है इसको मार्क कर लेते हैं, ठीक है। तो eight of first thirty minute का, सॉरी फर्स्ट थर्टी मिनट का हाई और लो मार्क करेंगे तो ये है हम लोग का एट्थ ऑफ जून का फर्स्ट थर्टी मिनट का हाई लो। देखिए अगर आप देखेंगे ये है एट्थ ऑफ जून का starting candle nine nine fifteen वाला और ये है नाइन थर्टी वाला। तो फर्स्ट थर्टी मिनट का हाई लो हमने मार्क कर लिया। अब इसको हम ले चलेंगे फाइव थ्री मिनट टाइम फ्रेम में, सॉरी अब देखिए यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आप देख पाएंगे कि ये जो डेट है, इस डेट पे हम लोगों का पिछले दिन का हाई लो कहाँ पे है, ये है प्रीवियस डे हाई और ये है प्रीवियस डे लो। तो हम लोगों को प्रीवियस डे हाई लो यहाँ पे मिल रहा है और ये है 30 मिनट का रेंज। अब ये 30 मिनट का रेंज पे अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो देख पाएंगे ब्रेकआउट आपको कहाँ पे मिला 30 मिनट का। 30 मिनट का ब्रेकआउट आपको इस कैंडल में मिल चुका है जो है 945 के जस्ट, अ, अ, मतलब नेक्स्ट कैंडल 945 टू 948 का कैंडल, 3 मिनट का कैंडल में। और कैंडल काफ़ी अच्छा है, ऑलमोस्ट 80-90% का बॉडी है और 10% का मैक्सिमम वीक है। छोटा मोटा रिजेक्शन है, बहुत ज़्यादा रिजेक्शन है नहीं। तो ये जो कैंडल है ये आपके एंट्री के लिए एक फेवरेबल कैंडल आप मान सकते हैं। तो आपको कहाँ पे एंट्री लेना है, इस कैंडल पे एंट्री लेना है, इस कैंडल का हाई के ऊपर एंट्री लेना है, इस कैंडल के लो के लो पे आपको स्टॉप लॉस लगा देना है और इस पे आपको राइड करना है। यहाँ पे क्या है, ये ऊपर में जो पिछला प्रीवियस डे का हाई है उसके जस्ट नीचे है, तो हम यहाँ पे आधा क्वांटिटी ट्रेड करेंगे। मतलब अगर हम यहाँ पे, अ, 100 क्वांटिटी ट्रेड करते हैं तो हम यहाँ पे 50 क्वांटिटी ट्रेड कर लेंगे। और जैसे ही इसके ऊपर निकल रहा है तो हम यहाँ पे बाकी आधा ऐड करेंगे और बाकी पूरा पोजीशन को राइड करेंगे। तो इस पे हम लोगों को कम से कम वन is to three मिल जाएगा। और बाकी ये जो है यहाँ से अगर हम देखेंगे तो इस पे हम लोगों को कम से कम one is to one, one is to one point five ये मिल जाएगा। तो ओवरऑल मिला के हम लोगों को वन is to to का ईजी प्रॉफिट आराम से मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक अच्छा सक्सेसफुल ट्रेड बना। उसके बाद हम लोग फिर से स्विच करेंगे 15 मिनट पे और हम देखेंगे कि 30 मिनट का मतलब 1 बजे का क्या सिनारियो है। तो 15 मिनट पे फिर से हम लोग चले जाएंगे और 15 मिनट पे जाने के बाद फिर से हम 8 जून पे जाएंगे और यहाँ पे देखेंगे one thirty one P M, one thirty. So ये है हम लोगों का 1 बजे का कैंडल और ये है हम लोगों का 1:15 का कैंडल। सो इसी रेंज पे हम लोगों को ट्रेड करना है। सॉरी ये थोड़ा सा ऊपर हो चुका है, एक सेकेंड। तो ये है हम लोगों का रेंज बेसिकली, ठीक है। ये जो दो कैंडल है, ये 1 बजे का, ये 1:15 का। तो इसके बाद हम लोग फिर से 3 मिनट में चले जाएंगे और हम चले जाएंगे यहाँ पे। तो देखिए ये है हम लोग का रेंज। अब देखिए इस रेंज के अंदर हम लोग है और ये इस रेंज के अंदर ही पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे जब ये ब्रेकआउट होता है एक, एक पैंतालीस में, वन फोर्टी फाइव में, तो हम लोग यहाँ पे ज़रूर ट्रेड करेंगे, लेकिन आधा क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे। बहुत ही छोटा मिनिमल स्टॉप लॉस के साथ हम लोग का ट्रेड रहेगा जो इस कैंडल के लो के नीचे रहेगा और यहाँ पे हम लोग का स्टॉप लॉस हिट होता है। लेकिन हम लोग को पहले ही एक ट्रेड में प्रॉफिट मिल चुका है वन is to to का, तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट से ही थोड़ा बहुत लॉस मिलेगा। उसके बाद क्या है, हम लोग को यहाँ पे ट्रेड लेना है जो यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं हुआ।
क्योंकि ये लो के नीचे चला ही नहीं, उसके बाद फिर से यहाँ पे नया लो बन चुका है। तो ये नया लो के नीचे हम लोग ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे। तो ये जो नया लो है इसके नीचे हम लोग ट्रेड लेने की कोशिश करेंगे, जो फाइनली एग्जीक्यूट होता है। और जब भी ये लाइन ब्रेक होता है तो हम यहाँ पे, अगर यहाँ पे एक लॉट ऐड करते हैं तो यहाँ पे और एक लॉट ऐड करेंगे। अगर हम दो, दो लॉट पे ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे फिर से ऐड कर लेंगे, तो यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हमें दिख रहा है। और अगर आप ध्यान देंगे ये जो डेट है ये है एट्थ ऑफ जून, मतलब ये एक्सपायरी का डेट है, तो यहाँ पे शायद आपको हीरो जीरो कॉल भी मिल जाएगा इस, इस स्ट्रैटेजी से, और बहुत अच्छा प्रॉफिट भी आपको मिलेगा। बहुत ही तुरंत आपके जो प्रीमियम्स है वो इंक्रीज हो जाएंगे। तो बहुत ही कम रिस्क के साथ, रिस्क के साथ जैसे यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस अगर प्लान भी करते हैं, क्योंकि एक्सपायरी था, एंड आवर्स हो रहा था, तो थोड़ा बहुत, थोड़ा बड़ा भी अगर स्टॉप लॉस हो जाए तो बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है ये स्टॉप लॉस, 250 के आसपास है, और यहाँ पे 180 190 लेवल पे आपका एंट्री लेवल बन रहा है। तो ईजिली आपको दस रुपये का स्टॉप लॉस में काम बन जाता है, क्योंकि ये एक्सपायरी का टाइम था एंड आवर्स पे। और यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा कम से कम सौ, मतलब वन इज़ टू, ये तो वन इज़ टू टू से ज़्यादा, कम से कम one is to five, one is to six का रिस्क टू रिवार्ड मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे गामा स्पाइक बन जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है जब भी आप इस स्ट्रेटेजी को अप्लाई करें। 3-30 का जो Banknifty का फॉर्मूला है इसको अगर अप्लाई करना है तो इस तरीके से अप्लाई कीजिए, इससे आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। अब ये हो गया आपके थोड़े बहुत मॉडिफिकेशंस जो आप 3-30 के फॉर्मूला के ऊपर कर सकते हैं, जिससे आपको एक अच्छा रिजल्ट मिल सकता है, क्योंकि आपके जो स्टॉप लॉसेस होंगे वो कम हो जाएंगे, और स्टॉप लॉसेस कम होने की वजह से आपको प्रॉफिटेबल होने के चांसेस भी ज़्यादा मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए ये है, फिर से हमने इसको 15 मिनट का चार्ट में ले, ले, ले लिए है, और आ, हम एक और एग्जांपल, ये लास्ट एग्जांपल हम देख लेंगे। तो ये है फर्स्ट 15 मिनट और सेकेंड 15 मिनट लेके हम लोग का यहाँ पे है। अब हम यहाँ पे 3 मिनट पे चले जाएंगे और 3 मिनट पे हम लोग चले जाएंगे सेवेंथ डेट होगा हम लोग का सेवेंथ। तो देखिए सेवेंथ का जो डेट है यहाँ पे हम लोग का ये है हाई पिछला दिन का और ये है लो। अब इसमें क्या हो रहा है, Banknifty यही रेंज के अंदर घुसने का कोशिश कर रहा है, मतलब यहाँ पे प्रोबेबिलिटी बहुत ही कम जाएगा। तो ये जो कैंडल है, हालांकि ये कैंडल बहुत ही अच्छा कैंडल है, दिख रहा है कि सेलिंग का बहुत ही अच्छा प्रेशर आपको यहाँ पे दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट नहीं हो सकता। देखिए यहाँ पे आपका एंट्री हुआ, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस था, और शायद आपको यहाँ तक easily one is to one point five मिलेगा, उससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता। उसके बाद भी आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हुआ, लेकिन उसी रेंज में घूमता रहा और फाइनली जाके शायद आपके स्टॉप लॉसेस भी हिट हो गए होंगे। हाँ, यहाँ पे आपके स्टॉप लॉसेस हिट हो, हो गए होंगे। और अगर आप 1 बजे का टाइम फ्रेम में भी देखेंगे तो कुछ खास आप यहाँ पे बना नहीं सकते थे। ये 1 बजे का कैंडल स्टार्टिंग पॉइंट है, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ से यहाँ तक कहीं पे है।
एक तीस, यहाँ पे इकतीस का कैंडल बंद हो रहा है। उसके बाद अगर देखेंगे तो यहाँ पे छोटा मोटा ब्रेकडाउन हुआ जिससे आपको फिर से लॉस हो सकता था, ठीक है। तो यहाँ पे अगर दो ट्रेड देखेंगे तो दोनों ही में एक में थोड़ा मोटा अगर ब्रेक इवेंट भी हो जाए लेकिन दूसरा में आपको ज़रूर लॉस मिल जाएगा, क्योंकि अब इसमें क्यों आपको ब्रेक इवेंट मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपने ट्रेड लिया दस टेन फोर्टी टू पे। अब जैसे ही आपके थोड़े मोटे प्रॉफिट हो जाएंगे, अगर यहाँ पे रिवर्सल तक भी आता है तो यहाँ पे साढ़े बारह बारह हो रहा है, तो इस ट्रेड में आपको कैरी नहीं करना है, इसी के बीच में कहीं पे क्लोज कर देना चाहिए, क्योंकि ग्यारह बजे से लेके डेढ़ बजे तक हम लोगों को कोई ट्रेड लेना नहीं है। अगर कोई ट्रेड है प्रॉफिटेबल कंटिन्यूअस चल रहा है तो आप चलने दे सकते हैं, लेकिन अगर कंटिन्यूअस नहीं है तो उसको कहीं पे क्लोज कर दीजिए, जिससे कि थोड़ा मोटा प्रॉफिट या फिर थोड़ा मोटा लॉस पे आप निकल पाए, ठीक है। तो ये एक मॉडिफिकेशन है जो आप Banknifty के तीन तीस का जो फॉर्मूला है इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं और करके अपना ट्रेडिंग करने का कोशिश कर सकते हैं। तो ये मॉडिफिकेशन को थोड़ा सा चेक कीजिए, थोड़ा सा पीछे जाके बैक टेस्ट कीजिए, उसके बाद कुछ दिनों तक इसको फॉरवर्ड टेस्ट कीजिए। उसके बाद अगर ये मॉडिफिकेशन पसंद आता है तो आप में से जो भी लोग Banknifty के तीन तीस के फॉर्मूला पे काज काम करते हैं वो लोग इसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा जो इंडिकेटर मैंने यूज़ किया है, इंडिकेटर नहीं है एक्चुअली, ईजी करने के लिए ये हाई लो, ये स्टडी का हाई लो है, जिससे कि आपको ऑटोमेटिक मार्क होके आ जाए, नहीं तो रोज़ रोज़ आपको ये मार्क करना पड़ेगा। तो ये एक छोटा मोटा टूल आप कह सकते हैं जिसको यूज़ करके हम प्रीवियस डे का हाई लो मार्क कर रहे हैं और उसी के हिसाब से ट्रेड ले रहे हैं कि अगर हाई लो के प्रीवियस डे रेंज के बाहर है तो हम फुल क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे, अगर प्रीवियस डे रेंज के अंदर है तो हम हाफ क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे, जिससे कि हम लोगों का मनी मैनेजमेंट सही रहे और जब भी हम प्रॉफिट बनाए तो बहुत अच्छा प्रॉफिट बना पाए, और जब हम लोगों को लॉस हो तो हाफ क्वांटिटी में ही लॉस हो, ठीक है। तो ये एक अच्छा स्ट्रैटेजी आप मान सकते हैं, जो एक अच्छा मॉडिफिकेशन के तौर पे आप मान सकते हैं। इसको अच्छे से देखिए, बैक टेस्ट कीजिए, फॉरवर्ड टेस्ट कीजिए, उसके बाद अगर पसंद आता है तो अपने ट्रेडिंग में ज़रूर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर पसंद नहीं आता है तो इसको प्लीज़ अवॉइड कर दीजिएगा। उसी के साथ वीडियो अगर पसंद आया हुआ है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, कमेंट्स में बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा और आने वाले टाइम में आप और, और कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। उसी के साथ अगर आप चाहें तो हमारे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो आज यहीं तक रखते हैं, आने वाले टाइम में मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।